लालू प्रसाद यादव ने लिखा था कि हमें बताते हुए बड़ी खुशी हो रही है कि हमने बिहार में 2005 से 2009 के बीच एक लाख चौवालीस हजार करोड़ रुपया आर्थिक पैकेज के रूप पे हमने लाया था, जबकि मेरे सांसद सिर्फ और सिर्फ बाईस। लालू प्रसाद यादव वो शख्स थे जो कि दूसरे नंबर की यूपीए वन में अपनी हैसियत रखते थे और उसी हैसियत के बदौलत उन्होंने रेल पहिए कारखाना स्थापित किया था। नमस्कार दोस्तों, पटना के गांधी मैदान में nitish kumar 15 अगस्त के अवसर पर झंडा फहराने के बाद Lalu Yadav, तेजस्वी यादव और राबड़ी देवी पर भड़के। दरअसल कितनी शर्म की बात है कि आज़ादी के अमृत महोत्सव मनाते हुए भी आज भी 20 साल जो सत्ता से बाहर रहा उस पे बोलना पड़ रहा है। आप समझो कि 20 साल सत्ता से रहने वाली विपक्ष पे आखिर क्यों बोला जा रहा है और अपनी बातों को क्यों नहीं गिनाया जा रहा है। दरअसल हम बात करते हैं, लालू प्रसाद यादव ने दो दिन पहले एक पोस्ट किया था। पोस्ट था रेलवे पहिए कारखाने को लेकर। लालू प्रसाद यादव ने लिखा था कि हमें बताते हुए बड़ी खुशी हो रही है कि हमने बिहार में रेलवे कारखाने लगाई। दरअसल अगर आपको बताएं कि 2008 में लालू प्रसाद यादव ने रेलवे कारखाने लगाई थी, जिसमें रिकॉर्ड के रिकॉर्ड काबिल किए थे। दरअसल बात करें तो लालू प्रसाद यादव वो शख्स थे जो कि दूसरे नंबर की यूपीए वन में अपनी हैसियत रखते थे और उसी हैसियत के बदौलत उन्होंने 2008 में 1640 करोड़ रुपए की लागत से रेल पहिए कारखाना स्थापित किया था। आज उसी के बदौलत है कि लगभग देश में हर जगह आत्मनिर्भरता की सौगात देती हुई नजर आती है। रेलवे कारखाने ने आज तक किसी की विदेशी कंपनी से फंडिंग नहीं हुई और अपने बदौलत 2 लाख से अधिक रेल पहियों का निर्माण करके यह कारखाना रिकॉर्ड बनाया था। आगे लिखते हैं लालू प्रसाद यादव कि हमने जब यूपीए वन में था तो 2005 से 2009 के बीच एक लाख चौवालीस हजार करोड़ रुपया आर्थिक पैकेज के रूप पे हमने लाया था, जबकि मेरे सांसद सिर्फ और सिर्फ 22 थे। आप समझो कि मात्र अंठावन हजार नौ सौ करोड़ रुपए की आर्थिक पैकेज मात्र 10 साल में लिया, लेकिन आप गरज तो ऐसे रहे हैं जैसे करोड़ों का करोड़ों का कंपनी बिहार में आपने लगवा दिया हो। nitish kumar को सोचना चाहिए कि 10 सालों में आपने कितने सांसद दिए। समझो 2014 में nitish kumar ने केंद्र सरकार को 31 सांसद दिए, फिर भी मिला कुछ भी नहीं। 2019 में बढ़ चढ़कर और सांसद दिया गया, जबकि उनचालीस सांसद दिए गए 40 में से, लेकिन बिहार को मिला क्या? कुछ भी नहीं। 2024 की बात करें तो 30 सांसद दिए, लेकिन बिहार को मिला क्या? अंठावन हजार नौ सौ करोड़ की आर्थिक पैकेज।
ये थी nitish kumar की जर्नी। लेकिन lalu prasad yadav की जर्नी की हम बात करें तो 2009 से, माफ कीजिएगा, 2004 से 2009 तक की उनकी जर्नी ऐसी रही जिसमें केंद्र सरकार में मात्र 22 सांसद दिए और आर्थिक पैकेज के रूप में उन्हें 1,44,000 करोड़ रुपए आर्थिक पैकेज के रूप में बिहार को मिला था। समझिए कि एक lalu prasad yadav कितने बड़े नेता हो सकते हैं, वही nitish kumar ने सिर्फ कितने पैसे बिहार को दिलवाया, जबकि lalu prasad yadav से कहीं कई गुना सांसद उन्होंने अधिक दिया है। फिर भी आज हाथ फैलाना पड़ता है, महोदय विशेष राज्य का दर्जा दीजिए, लेकिन वो भी नहीं मिल पाता है। पैकेज भी मिलता है, जो घोषणा होती है उससे कम। तो lalu prasad yadav ऐसे शख्स हैं कि आज भी जिनकी छाती में दर्द हो, जिनके पेट ठीक ना हो, जिनको पेशाब में दिक्कत हो, तो समझिए उस व्यक्ति की हैसियत इतनी है कि हर लोग बोलता है उनके बारे में। आप समझ सकते हैं लालू लालू है। अपने कार्यकाल में रहते हुए बहुत सारी चीजों दी है, भले आप उन्हें चारा चोर कहकर अपनी भड़ास निकाल लेते हैं, लेकिन जो उन्होंने बिहार को दिया उससे कंपेयर 20 साल की सरकार नहीं कर सकती है। जब तेजस्वी यादव की सरकार आई, उप मुख्यमंत्री रहते हुए उन्होंने शिक्षकों की बहाली की इतनी बड़ी तादाद में कि आज भी बहालियां लगातार चल ही रही है। समझो कि 20 सालों में जिस सरकार ने कुछ कर नहीं पाया, तेजस्वी की आते ही नौकरियां की झड़ियां कैसे लगने लगी। तो एक होती है शक्ति अंदर की, जिसमें पूरी निहत के साथ काम किया जाता है। लेकिन वही अगर 20 साल के मुख्यमंत्री की बात करें, उनका मन नहीं करता है। लेकिन अब जो है संगत धरे हैं तो आगे की ओर भी निकलकर जाएंगे।
फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिए, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया, धन्यवाद।